नमस्कार, आप देख रहे हैं next9sports और मैं हूं लव कुमार। हमारे खास प्रोग्राम SPORTS BULLETIN में आपका स्वागत है। हम इस खास प्रोग्राम में आपको बताते हैं कि कौन सी वो खबरें रही जो पूरे दिन भर मीडिया की सुर्खियां बनी रही। और इस लिस्ट में जो सबसे पहली खबर है वो है yuvraj singh को लेकर। yuvraj singh को लेकर हमेशा से चर्चाएं होती रहती हैं कि ये खिलाड़ी कब team india में वापस आएगा। बड़े लंबे समय से ये खिलाड़ी team india से मिसिंग है, लेकिन yuvraj singh के लिए फैंस के लिए एक बहुत बड़ी खबर है। yuvraj singh एक बार फिर से ब्लू जर्सी में दिखने वाले हैं, लेकिन ये ब्लू जर्सी team india का नहीं बल्कि मुंबई इंडियंस का है। मुंबई इंडियंस आईपीएल की टीम है ये, और आईपीएल का जो सीजन 12 है 23 मार्च से शुरू हो जाएगा। उससे पहले yuvraj singh की ये जर्सी लॉन्च कर दी गई है और उनके जो नंबर होगा वो 12 होगा। team india के लिए खेलते वक्त भी yuvraj singh का नंबर 12 रहा है। yuvraj singh पहले भी बता चुके हैं कि ये 12 नंबर उनके लिए लकी है, क्योंकि उनका जन्म 12 दिसंबर को हुआ था और इसी वजह से ये लकी नंबर yuvraj singh के लिए है। और जो yuvraj singh की यहाँ पे तस्वीरें आई हैं वो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रही है। बहरहाल team india में तो yuvraj singh की वापसी नहीं हो पाई है, लेकिन ब्लू जर्सी में yuvraj singh की जो तस्वीर आई है मुंबई इंडियंस के लिए, वो उनके फैंस बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। आपको बता दें कि मुंबई इंडियंस बड़े लंबे समय से ऐसा चाहती थी कि वो yuvraj singh को अपने टीम में शामिल करे। ऐसा मुख्य यानी, आकाश अंबानी जब उन्होंने yuvraj singh को अपनी टीम में शामिल किया तब उन्होंने ये बात बताई थी कि वो बहुत लंबे समय से चाहते थे कि yuvraj singh को वो अपनी टीम में ले, और फाइनली उनको मुंबई इंडियंस ने अपनी टीम में ले लिया है। yuvraj singh को उनके बेस प्राइस 1 करोड़ रुपए पे मुंबई इंडियंस ने खरीदा। आपको बता दें कि yuvraj singh बेहतरीन बल्लेबाज हैं, शानदार तरीके से team india को world cup 2011 जिताया था। 9 मैचें खेली थी world cup के दौरान और वहां पे yuvraj singh का प्रदर्शन बेहद ही शानदार रहा था। मैन ऑफ द टूर्नामेंट बने थे yuvraj singh. नब्बे दशमलव पाँच जीरो की औसत से तीन सौ बासठ रन बनाए थे world cup 2011 में, और गेंदबाजी करते वक्त 9 मैचों में 15 विकेट लिए थे। तो आप समझ सकते हैं कि एक ऑलराउंडर की भूमिका में yuvraj singh team india के कितने बड़े उस समय खिलाड़ी हुआ करते थे, लेकिन फॉर्म से लम-, बाहर चल रहे थे, जिसकी वजह से वो team india का हिस्सा नहीं बन पाए हैं। बहरहाल देखना होगा कि yuvraj singh मुंबई इंडियंस में किस तरीके का प्रदर्शन करते हैं और क्या वो प्रदर्शन बेहतर होगा तो team india में वापसी कर सकते हैं, ये भी देखना दिलचस्प होगा। वहीं जो दूसरी न्यूज है वो है विजय शंकर को लेकर। विजय शंकर दूसरे वनडे मैच जो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला गया नागपुर में, वहां से सुर्खियां बटोर ली इस खिलाड़ी ने। तमिलनाडु का रहने वाला एक खिलाड़ी शानदार तरीके से team india को मैच जिताया। पहले बल्लेबाजी की, virat kohli के साथ बेहतरीन पार्टनरशिप किया, 46 रन बनाए इस खिलाड़ी ने और जो वहां पे ज़रूरत थी मजबूत पार्टनरशिप की बल्लेबाजी करते वक्त, ये उसने की, लेकिन अनफॉर्चुनेटली रन आउट हो गए। लेकिन इसके बाद जब गेंदबाजी में virat kohli ने मौका दिया तब इस खिलाड़ी ने शानदार तरीके से गेंदबाजी का भी प्रदर्शन किया। हालांकि पावर प्ले के समय दो ओवर की सिर्फ गेंदबाजी की, दो ओवर भी पूरे नहीं कर सके गेंदबाजी में विजय शंकर। पहला जो ओवर फेंका था वो पावर प्ले के दौरान फेंका था विजय शंकर ने और वहां पे तेरह रन दिए थे। उसके बाद virat kohli ने इन्हें गेंदबाजी का मौका नहीं दिया। हालांकि virat kohli ने मैच जीतने के बाद कहा था कि वो चाहते थे कि छियालीसवें सैंतालीसवें ओवर में विजय शंकर को यहाँ पे मौका दिया जाए, लेकिन महेंद्र सिंह धोनी जो कप्तान रह चुके हैं, पूर्व कप्तान है और साथ में जो उप कप्तान है रोहित शर्मा, उन्होंने कहा कि आप जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद शमी को अभी लेके चलिए, इस खिलाड़ी को हम आखिर में आखिरी ओवर देंगे जो पचासवां ओवर है। और इन दोनों खिलाड़ियों के कहने के बाद virat kohli ने पचासवां ओवर थमाया विजय शंकर के हाथ में। उस समय ऑस्ट्रेलिया को जीत के लिए ग्यारह रन चाहिए और भारत को ये मैच बचाने के लिए दो विकेट चाहिए थे और इस खिलाड़ी ने वो कारनामा कर दिखाया जिसको भारतीय टीम की ज़रूरत थी। और यहाँ पे विजय शंकर ने पहली गेंद पर मार्कस स्टोनिस को आउट किया, बावन रन बनाकर मार्कस स्टोनिस खेल रहे थे और पहली गेंद पे एलबीडब्ल्यू आउट किया मार्कस स्टोनिस को। उसके बाद अगली गेंद पे दो रन लगे और फिर उसके बाद अगली गेंद पे एडन जाम्पा को बोल्ड कर दिया और उसके बाद से सुर्खियां बना रहा है, हर तरफ इसी की चर्चा हो रही है। तो ये हमारी थी दूसरी बड़ी खबर। वहीं तीसरी खबर की तरफ अब आपको लिए चलते हैं और तीसरी खबर है ऑस्ट्रेलिया से रिलेटेड। ऑस्ट्रेलिया, भारत और ऑस्ट्रेलिया के सीरीज से रिलेटेड नहीं बल्कि ऑस्ट्रेलिया के world cup से रिलेटेड ये खबर है। और जो खबर आई है वो है जो वहाँ के महान स्पिनर है शेन वॉर्न, उनका एक बड़ा स्टेटमेंट आया और उन्होंने कहा है कि स्टीव स्मिथ और डेविड वार्नर जब टीम में वापसी कर जाएंगे तो ऑस्ट्रेलियाई टीम 2019 का world cup जीत जाएगी। ये अपने आप में बहुत बड़ा स्टेटमेंट है। आपको बता दें कि स्टीव स्मिथ और डेविड वार्नर पिछले साल यानी कि 2018 मार्च में साउथ अफ्रीका के खिलाफ मैच चल रहा था, वहां पे बॉल टेम्परिंग हुआ और इन दोनों खिलाड़ियों को एक एक साल का बैन लगा दिया गया। ये घरेलू मैच भी नहीं खेल सकते थे और उसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय मैच भी नहीं खेल सकते। हालांकि इन्होंने बांग्लादेश प्रीमियर लीग में इन दोनों खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया था, वहाँ पे शानदार फॉर्म में भी थे, लेकिन कोहनी में दोनों खिलाड़ियों को चोट लगी, दोनों खिलाड़ियों की सर्जरी भी हुई। अब दोनों खिलाड़ी फिट हैं और इनका जो एक साल का बैन है वो मार्च में बस अब कुछ ही दिन रह गए हैं जो खत्म होने वाला है। मार्च में ये बैन खत्म हो जाएगा और मार्च चल रहा है। और इसी को लेकर शेन वॉर्न ने यहाँ पे बात की है कि जब ये दोनों खिलाड़ी बैन के बाद वापस आएंगे तो अपनी टीम को world cup जिता कर देंगे। ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट है क्योंकि ये दोनों खिलाड़ी तकरीबन यहाँ पे एक साल हो गए कोई बड़ा टूर्नामेंट नहीं खेले हैं, यहाँ पे उतनी बेहतर परफॉर्मेंस होगी नहीं होगी इस पर भी बाद में सवाल होंगे, लेकिन किस बिना पर शेन वॉर्न ने कही है वो चलिए हम आपको बता देते हैं। वो बहुत दिलचस्प मामला है। 2003 शेन वॉर्न को भी एक साल की पाबंदी झेलनी पड़ी थी और शेन वॉर्न की गलती क्या थी, उन्होंने कुछ प्रतिबंधित दवाइयाँ जो है उसका इस्तेमाल किया था, जिसकी वजह से क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने एक साल का बैन लगा दिया था शेन वॉर्न पे। और जब शेन वॉर्न पे बैन लगा था उसके बाद जब उन्होंने वापसी की 2004 में, तब उन्होंने शानदार तरीके से गेंदबाजी की। जो लोग मान के चल रहे थे कि जब इस गेंदबाज की वापसी होगी तो वो उस फ्लो में नहीं रहेगा जो पहले में हुआ करता था, लेकिन शेन वॉर्न ने सभी को यहाँ पे गलत साबित किया, शानदार तरीके से परफॉर्मेंस की और कई सालों तक टॉप पे बने रहे थे और इसी की वजह से सबसे महानतम स्पिनर में इनकी गिनती की जाती है। इन्होंने भी एक साल का बैन झेला है और इसी के बिना पर शेन वॉर्न ने कहा है कि जब आप बैन झेलते हो और एक साल मैदान से बाहर रहते हो और उसके बाद जब वापस आते हो तो आप तरोताज़ा रहते हो और ये दोनों खिलाड़ी तरोताज़ा रहेंगे, उनका मानना है world cup के इवेंट में। और यहाँ पे world cup ऑस्ट्रेलिया जीतेगी ऐसा दिख रहा है, लेकिन देखना दिलचस्प होगा ऑस्ट्रेलिया world cup जीतेगी या नहीं जीतेगी, ये बहुत दूर की कौड़ी लग रही है, क्योंकि जिस तरीके से ऑस्ट्रेलिया का परफॉर्मेंस में हमने गिरावट देखा है बॉल टेम्परिंग विवाद के बाद, ऑस्ट्रेलिया टीम कोई बड़ा सीरीज अभी तक नहीं जीत सके, किसी बड़े टीम को नहीं हराया, लगातार हार का सामना करना पड़ा है। आपको याद हो पिछले साल 2018-2019 में भारतीय टीम दौरे पर गई थी और वहां भारतीय टीम ने वो कारनामा कर दिखाया जो आज तक संभव नहीं हो पाया था, यानी कि टेस्ट सीरीज में भारतीय टीम ने ऑस्ट्रेलिया को उसी के घर में हराया। ऐसा हम कह सकते हैं कि डेविड वार्नर और स्टीव स्मिथ नहीं थे, इसकी वजह से भी हो सकता है, लेकिन जो बाकी खिलाड़ियों का भी यहाँ पे प्रदर्शन है वो उतना बेहतर नहीं है। और उसके बाद वनडे सीरीज भी भारतीय टीम ने उनके घर में हराया। इससे पहले भी इंग्लैंड के खिलाफ वो मैच हार चुके हैं। तो यहाँ पे लगातार ऑस्ट्रेलियाई टीम को यहाँ पे हार का सामना करना पड़ रहा है। वहीं भारत के दौरे पे जब ऑस्ट्रेलियाई टीम आई है तो भले ही इन्होंने दो टी ट्वेंटी मैच जीते हों, लेकिन जो दो वनडे मैच है इसमें ऑस्ट्रेलियाई टीम को लगातार हार का सामना करना पड़ा। पहले मैच में भारत ने छः विकेट से हराया, दूसरे मैच में आठ रनों से भारतीय टीम ने जीता और तीसरा मैच जो 8 मार्च यानी कि कल रांची में होना है, यहाँ पे देखना होगा कि क्या ऑस्ट्रेलियाई टीम वापसी कर पाती है कि नहीं। वहीं स्टीव स्मिथ और डेविड वार्नर की जो खबरें होंगी उसके साथ भी बने रहेंगे। फिलहाल जो सबसे बड़ा मुद्दा है कि क्या ये दोनों खिलाड़ी उस तरीके से प्रदर्शन कर सकते हैं जैसा कि वे पहले किया करते थे। निगाहें हमारी बने रहेंगी। अब हम अगली खबर की तरफ आपको लिए चलते हैं और ये खबर जुड़ी है टीवी सिनेमा जगत से। सिनेमा जगत में आजकल बायोपिक बनने का बहुत चलन है, वो चला है। सबसे पहले आपको लगातार यहाँ पे जितने भी दिग्गज खिलाड़ी रहे हों, चाहे वो क्रिकेट से जुड़े हों या किसी और खेल से जुड़े हों, यहाँ पे हमेशा बायोपिक बनने की खबरें आती रहती हैं। और इसी में जो एक और खबर आई है वो है आलिया भट्ट से रिलेटेड। आलिया भट्ट यहाँ पे एक बायोपिक में काम करने वाली हैं और ये बायोपिक बनेगी अरुणिमा सिन्हा के जीवन के ऊपर। अरुणिमा सिन्हा, आपको बता दें, अरुणिमा सिन्हा पहले एक बास्केटबॉल प्लेयर थी, साथ में फुटबॉल प्लेयर भी थी, नेशनल टीम के लिए खेलती थी इंडिया के लिए। 2011 लखनऊ से दिल्ली आ रही थी बास्केटबॉल मैच खेलने के लिए और कुछ लिटोरों ने ट्रेन में इनसे छीना झपटी की और ट्रेन से इनको नीचे फेंक दिया, जिस दौरान इनका एक पैर कट गया। आमतौर पे जब लोगों के साथ ऐसी दुर्घटना होती है तो वो सब कुछ हार जाते हैं, वहाँ से वो नई ज़िंदगी स्टार्ट करने के बारे में नहीं सोचते हैं। लेकिन अरुणिमा सिन्हा ने ऐसा बिल्कुल नहीं किया। दो साल के भीतर ही अरुणिमा सिन्हा दुनिया की पहली ऐसी महिला बन गई जो विकलांग होते हुए भी माउंट एवरेस्ट की चोटी को फतेह कर लिया हो। आज तक दुनिया में कोई नहीं कर सका जो अरुणिमा सिन्हा ने किया, सबको यहाँ पे गलत साबित किया और अब उन्हीं के ऊपर बायोपिक बनने वाली है जिसमें आलिया भट्ट अरुणिमा सिन्हा का किरदार निभाएंगी। जो खबरें आ रही हैं उसके मुताबिक ये एक किताब पे बेस्ड होगी, जो किताब का नाम है born again the mountain, a story of losing everything and फिर फाइंडिंग बैक। ये किताब है जो अरुणिमा सिन्हा के ऊपर बेस्ड है, उस पर ये बायोपिक बनेगी। बहरहाल देखना होगा कि जब ये बायोपिक बन के तैयार होती है तो इसमें आलिया भट्ट कितनी खूबसूरती से अरुणिमा सिन्हा जी का किरदार निभाती हैं। अरुणिमा सिन्हा जी, आपको ज़रूर इनके बारे में ढूंढ के पढ़ना चाहिए, मोटिवेशन मिलता है ऐसी स्टोरीज पढ़ने से। आपको इनका बुक भी पढ़ना चाहिए, बहुत खूबसूरत प्यारी बुक है। तो फिलहाल इस खास प्रोग्राम में इतना ही, आप मुझे दे दीजिए इजाज़त और हाँ, हमारे next9sports को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम खेल से जुड़े हर एक अपडेट्स के साथ हम लगातार बने रहेंगे। नमस्कार।